हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और मेरी किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको गाजर का हलवा बनाकर दिखाऊंगी। बिल्कुल प्लेन, सिर्फ दूध वाला हलवा। घर में अगर कुछ भी ना हो फिर भी आप सिर्फ और सिर्फ एक गिलास दूध से पौना किलो गाजर का हलवा बना सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। बनाना बहुत ही आसान है, चलिए झटपट रेसिपी देख लेते हैं। दोस्तों, मैंने पौना किलो मतलब साढ़े सात सौ ग्राम गाजर लिया है। अच्छा लाल गाजर है, आप देख सकते हैं सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है। अभी मार्केट में लाल गाजर अवेलेबल है और उनको मैंने अच्छे से छीलकर धोकर घिस लिया है। घिसने के लिए मैंने बड़ा साइज़ का ग्रेटर यूज़ किया है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये थोड़ा सा बड़ा है, बिल्कुल बारीक ग्रेटर का यूज़ ना करें, थोड़ा सा मोटा ग्रेटर यूज़ करें। तो दोस्तों, अभी हम सीधे सीधे मेन प्रोसेस में जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक फ्राई पैन रखा है, मैं फ्राई पैन में ही बनाने वाली हूँ। और पैन में डाल देंगे थोड़ा सा घी। डेढ़ चम्मच घी का यूज़ करने वाली हूँ मैं, बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप चाहे तो थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। घी अच्छे से गर्म होने देंगे और उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे गाजर। तो देखिए दोस्तों, घी गर्म हो चुका है, अभी हम सीधा सीधा गाजर डाल देंगे। ये देखिए, ये घिसे हुए गाजर हम डाल देंगे और थोड़ा सा बिल्कुल नमक डालेंगे। कोई भी मीठा बनाते समय अगर थोड़ा सा आप नमक डालेंगे बिल्कुल चुटकी भर, तो मीठे का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। पौना किलो गाजर के लिए मैं यहाँ पर दो चुटकी नमक का यूज़ कर रही हूँ। नमक ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है। दो चुटकी नमक डाला है मैंने और अच्छे से मिलाकर हम इसको ढाक ढाक कर पकाएंगे जब तक कि गाजर से पानी निकल ना आए और वो पानी सूख भी ना जाए। हीट को रखना है मीडियम टू लो पर और इस तरह से बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहना है। अच्छे से मिक्स करके ऊपर नीचे कर देना है और इसी तरह से ढाक ढाक कर पकाना है। तो देखिए दोस्तों, अभी बिल्कुल भी पानी शेष नहीं है, पानी बिल्कुल सूख चुका है। गाजर में से काफ़ी सारा पानी निकला था और अपने ही पानी में गाजर बिल्कुल पक चुका है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कुक हो चुका है। तो अभी हमें और पकाने की ज़रूरत नहीं है। अभी हमें इसके अंदर डाल देना है एक गिलास दूध। ये उबला हुआ दूध है मलाई के साथ, तो ये दूध मैं डाल दे रही हूँ। इससे ज़्यादा दूध की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको मावा या तो मलाई कुछ भी डालना हो तो आप इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन आज मैं बिल्कुल प्लेन दूध वाला गाजर का हलवा बना रही हूँ। इसके साथ साथ हम कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे अगर डालना हो तो। तो यहाँ पर मैंने काजू, बादाम और किशमिश लिए हैं। आपको कोई भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो तो वो आप डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आधा चमचा मैं डाल रही हूँ यहाँ पर हरी इलायची का पाउडर। अच्छे से मिला देंगे और इसके साथ साथ हम चीनी भी डाल देंगे, क्योंकि गाजर बिल्कुल अच्छे से पक चुका है तो अभी हम चीनी डाल सकते हैं। चीनी के जगह पर आप चाहे तो गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी मैं आधी कटोरी चीनी डाल रही हूँ, लेकिन बाद में एक बार चेक कर लेंगे और अगर लगता है तो और थोड़ी सी चीनी हम डाल देंगे।
तो अच्छे से मिला देंगे और अभी आप चाहे तो ढक सकते हैं, लेकिन ढकना इतना ज़रूरी नहीं है। खोला ही हम पका लेंगे जब तक कि दूध पूरी तरह सूख नहीं जाता। अभी देखिए दोस्तों, इतना सूखा है, आपको कितना सुखाना है वो बिल्कुल आपकी मर्जी पर निर्भर करता है। तो आपको जितना सुखाना है, जितना टाइट आपको हलवा रखना है, उतना तक आप सुखा लीजिए, उसके बाद निकाल लीजिए। तो दोस्तों मैंने यहाँ तक सुखाया है और अभी एक बार हम चेक कर लेंगे, अगर चीनी और लगती है तो और थोड़ी सी चीनी हम डाल देंगे। और अभी अगर चीनी डालते हैं तो फिर से थोड़ा सा लिक्विड हो जाएगा हलवा, तो उतना भी आपको सुखा लेना है। मेरा यहाँ पर बिल्कुल सही था तो मैंने हीट बंद कर दिया है और अभी मैं सर्व करके दिखा रही हूँ। लेकिन अभी हम नहीं खाएंगे, इसको पूरी तरह ठंडा होने देंगे और थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे। ठंडा ठंडा हलवा खाने में बहुत ही मज़ा आता है, तो ठंडा ठंडा ही हम खाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की रेसिपी गाजर के हलवे की, बिल्कुल आसान सी रेसिपी। घर में अगर मावा या मलाई कुछ भी ना हो तो भी आपको कभी भी मन हो तो गाजर का हलवा बनाकर खा सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ दूध से। तो इसी तरह से इस सिंपल सी रेसिपी को आप भी ट्राई करें और ट्राई की तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक करें दोस्तों, और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज के लिए यहाँ तक ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। Bye bye.